दुनिया को हंसाने वाला एक और सितारा डूब गया। गजोधर भैया यानी कि raju srivastava अब हमारे बीच नहीं रहे हैं। आपने देखा होगा कुछ समय पहले इन्हें हार्ट अटैक आया था, उसके बाद ये कोमा में थे और आज उनकी डेथ हो गई है। आप लोग इन्हें अपनी स्क्रीन के सामने देख भी रहे होंगे और आप देखिए इनका ये परिवार है। तो आज हम लोग इनके बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं और ऊपर वाले से आप लोग दुआ करिए कि इनकी आत्मा को शांति मिले और इनके परिवार को इस दुख की घड़ी में सहन शक्ति दे। और इनका संबंध उत्तर प्रदेश से था। कहाँ से? उत्तर प्रदेश से था। देखिए ये हमारा प्यारा भारत है और इसमें आप देखेंगे उत्तर प्रदेश आपको दिखाई दे रहा होगा और राजनीति की दृष्टि से भी उत्तर प्रदेश काफ़ी महत्वपूर्ण है। और आप देखिए कि इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती है। राज्यों में बिहार है, झारखंड है, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड और दिल्ली से लगती है। सबसे ज़्यादा राज्यों से सीमा लगती है आपके उत्तर प्रदेश की। यहाँ विधानसभा में आप देखेंगे कि 403 सीटें हैं और विधान परिषद में आपकी 100 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, लोकसभा में 80 सीटें हैं। और आप सभी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश से अधिकतर प्रधानमंत्री आपके निकल के आए हुए हैं और इसीलिए कहा जाता है कि जो दिल्ली की गद्दी है इसका रास्ता उत्तर प्रदेश से होकर जाता है। अगर हम लोग raju srivastava के वास्तविक नाम की बात करें तो सत्यप्रकाश श्रीवास्तव इनका पूरा नाम था और गजोधर राजू से, राजू भैया इनके उपनाम थे। और आप सभी जानते हैं कि उपनाम कहने का मतलब ये होता है कि एक व्यक्ति का एक वास्तविक नाम होता है और बाहरी लोग उसे या अपने लोग उसे प्यार से किसी और नाम से बुना, बुलाने लगते हैं, उसी को उपनाम कह देते हैं। और आप सभी जानते हैं कि हास्य कलाकार थे, कॉमेडियन थे और इनका जन्म अगर आप देखें तो 25 दिसंबर 1963 में कानपुर यूपी में हुआ था, उत्तर प्रदेश में हुआ था। इनके पिता का नाम रमेश चंद्र श्रीवास्तव और माता का नाम सरस्वती श्रीवास्तव। इनके भाई की बात करें तो दीपू श्रीवास्तव इनके भाई का नाम, पत्नी शिखा श्रीवास्तव और बेटे का नाम आयुष्मान श्रीवास्तव और बेटी का नाम अंतरा श्रीवास्तव। इनकी पत्नी, बेटी और बेटे को आप लोग देख भी चुके होंगे। देखिए इनका बेटा है, बेटी है और raju srivastava इनकी पत्नी आपको दिख रही हैं। अगर हम लोग raju srivastava के टीवी करियर की बात करें तो raju srivastav comedy की दुनिया में एक जाना माना चेहरा थे और उन्होंने भारतीय स्टेज शो के साथ साथ विदेशों में भी परफॉर्मेंस किया, यानी कि प्रदर्शन किया। और कुछ साल पहले हम सैनी और कैसेट के बहुत शौकीन थे और उस सनक के लिए उन्होंने ऑडियो कैसेट और सीडी की एक श्रृंखला भी शुरू की थी। उनकी शुरुआत लोकप्रियता उनकी लुक्स के लिए थी और जिसे अमिताभ बच्चन का शुरुआती चेहरा माना जाता था। और शुरुआत में उन्होंने बॉलीवुड फिल्मों में छोटे-मोटे रोल करके तरक्की की और राजश्री प्रोडक्शन की मैंने प्यार किया नाम की फिल्म में राजू एक छोटा सा हिस्सा था raju srivastav का। और उन्हें बाजीगर, बॉम्बे से गोवा जैसी प्रसिद्ध फिल्मों में भी छोटी भूमिका मिली। और आप देखेंगे स्टैंड अप कॉमेडी में उनकी entry talent show the great Indian laughter challenge से हुई थी। उन्होंने इसे सेकंड रनअप के रूप में पूरा किया था। उन्होंने फिर से the great Indian laughter challenge championship में भाग लिया और उन्होंने जीत हासिल की थी और द किंग ऑफ कॉमेडी का खिताब उन्हें मिला था। राजू ने बिग बॉस बिग ब्रदर में भी हिस्सा लिया। उन्होंने अपनी पत्नी के साथ नच बलिए सीजन छः में भी भाग लिया था। राजू ने अन्य टीवी शो में भी भाग लिया। दो महीने से अधिक समय तक घर में रहने के बाद चार दिसंबर 2009 को उन्होंने को वोट दिया गया था। बाद में raju srivastav ने कॉमेडी शो का महामुकाबला भाग लिया था इसमें और 2013 में राजू ने अपनी पत्नी के साथ जो नच बलिए सिक्स सीजन था उसमें भी भाग लिया था। और आप देखें comedy nights with with Kapil में भी ये नज़र आ चुके थे और आप लोगों ने कॉमेडी देखी होगी तो उसमें दिखाई भी देंगे। वह मजाक मजाक और फिर द इंडियन मजाक लीग नामक शो में भी दिखाई दिए और यह एक स्टैंड अप कॉमेडी शो था जो लाइव ओके पर प्रसारित होता था। लोकप्रिय क्रिकेटर हरभजन सिंह और शोएब अख्तर शो के जज थे इसमें। इनकी कई खिताब कई मूवियों में छोटा छोटा किरदार निभा चुके थे, जैसे उन्नीस सौ अट्ठासी में तेजाब में, ये बाजीगर उन्नीस सौ तिरानवे में आई थी इसमें भी, दो हज़ार एक में आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया में भी इन्होंने किरदार निभाया था। दो हज़ार दो में वाह तेरा क्या कहना इसमें भी, दो हज़ार तीन में मैं प्रेम की दीवानी, दो हज़ार सात में बिग ब्रदर, दो हज़ार सात में ही फिर हेरा फेरी, दो हज़ार सात में बॉम्बे टू गोवा, दो हज़ार दस में भावनाओं को समझो, इस तरह की तरह कई मूवियों में इन्होंने रोल किया। राजनीति में भी कुछ समय के लिए देखिए, कानपुर में raju srivastav को लोकसभा चुनाव के लिए दो हज़ार चौदह में समाजवादी पार्टी द्वारा एक राजनीतिक राजनेता के रूप में मैदान में उतारा गया था, लेकिन उन्होंने ग्यारह मार्च दो हज़ार चौदह को यह दावा करते हुए अपना टिकट वापस कर दिया था कि उन्हें पार्टी की स्थानीय इकाइयों से उचित समर्थन नहीं मिल रहा है। और इसके बाद उन-, उन्नीस मार्च दो हज़ार चौदह को भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गए थे और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वह स्वच्छ भारत अभियान के एक हिस्से के रूप में नामित किया था उन्हें।
और तभी से वह सफाई पर फोकस कर रहे थे। वह स्वच्छता को बढ़ावा देने के लिए विभिन्न कार्यक्रमों की व्यवस्था भी करते थे और इसके साथ ही उन्होंने सोशल मीडिया के साथ साथ टीवी पर भी कई इस तरह के वीडियो बनाए। और एक विवाद भी इनसे जुड़ा रहा है। आप सभी जानते हैं कि मच्छर चालीसा, और जिसके चलते उन्हें हिंदू कट्टरपंथियों द्वारा कड़ी आलोचनाओं का सामना भी करना पड़ा था, क्योंकि वह हिंदू देवता की गरिमा को अपमानित करते हैं, ऐसा इन संगठनों ने आरोप लगाया था। कॉमेडी की दुनिया के सबसे फेमस और इंडिया के बेस्ट कॉमेडियन में से एक गिने जाने वाले राजू श्रीवास्तव अब हमारे बीच नहीं रहे हैं। और 10 अगस्त को जिम में वर्कआउट करने के दौरान राजू श्रीवास्तव को हार्ट अटैक आया था और जिसके बाद उन्हें तुरंत दिल्ली के एम्स हॉस्पिटल में एडमिट कराया गया था। जिंदगी और मौत के बीच एक लंबी लड़ाई लड़ने के बाद आज कॉमेडियन का डेथ हो गई है, यानी कि मौत हो गई है। तो फिर से ऊपर वाले से दुआ करिए कि इनकी आत्मा को शांति मिले और अब देखिए दुख की इस घड़ी में इनके परिवार को सहन शक्ति मिले, जिससे ये इस दुख से उभर सकें वो लोग।